जय हिंद दोस्तों, करंट अफेयर की इस वार्षिक सीरीज में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम लोग खेल से संबंधित प्रश्नों को देख रहे हैं, जिसमें अप्रैल 2022 से लेकर 15 अप्रैल 2023 तक के सभी प्रश्नों को समाहित किया गया है। दोस्तों, ये जो सीरीज है ये रैपिड फायर है, इसमें हम लोग क्वेश्चन कर रहे हैं, उसका तुरंत आंसर आप इसको एक टेस्ट की तरह ले सकते हैं, ठीक है। जब मैं प्रश्न पढ़ूंगा तो उस समय आप इसका उत्तर अपने मन में सोच सकते हैं और प्रश्न के खत्म होने के बाद तुरंत मैं इसका उत्तर बता रहा हूँ, ठीक है। जैसे पहला क्वेश्चन है, वह क्रिकेटर जिसे जियो सिनेमा ने मार्च 2023 में अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है, तो इसका उत्तर क्या होगा? सूर्य कुमार यादव, ठीक है। सूर्य कुमार यादव को जियो सिनेमा ने मार्च 2023 में अपना ब्रांड एम्बेसडर नियुक्त किया है। अगला प्रश्न है कि वायकॉम 18 ने मार्च 2023 में किस पूर्व क्रिकेटर को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो वायकॉम 18 ने बनाया है एम एस धोनी को, ठीक है। वायकॉम 18 ने किसे अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? पूर्व क्रिकेटर एम एस धोनी को। अगला प्रश्न है कि मार्च 2023 में सबसे अधिक उम्र में एटीपी मास्टर 1000 खिताब जीतने वाले खिलाड़ी बने हैं, तो ये बने हैं रोहन बोपन्ना, ठीक है। सबसे अधिक उम्र के हैं और एटीपी मास्टर 1000 खिताब जीतने वाले सबसे ज्यादा उम्र के खिलाड़ी कौन है? रोहन बोपन्ना, ये भारत के हैं। अगला प्रश्न है कि वह देश जहां के विकेटकीपर बल्लेबाज आसिफ शेख को वर्ष 2022 के लिए Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award से सम्मानित किया गया है, तो ये थे नेपाल के, ठीक है, ये नेपाल के हैं। इनको Christopher Martin Jenkins spirit of cricket award से सम्मानित किया गया है, ठीक है, ये नेपाल के हैं। नाम क्या है? आसिफ शेख। अगला प्रश्न है कि हाल ही में हॉकी इंडिया द्वारा किस पुरुष और महिला खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये सम्मानित किया गया है हार्दिक सिंह, इनको पुरुष में, और सविता पुनिया इनको महिला में सम्मानित किया गया प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से, ठीक है। हॉकी इंडिया ने हार्दिक सिंह को पुरुष में और सविता पुनिया को महिला में क्या है प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया है। अगला प्रश्न है, किसे सातवीं बार A I F F footballer of the year 2022 चुना गया? ये चुना गया है सुनील छेत्री को। सुनील छेत्री को सातवीं बार A I F F footballer of the year 2022 चुना गया। अगला प्रश्न है कि युवा कार्य एवं खेल मंत्रालय द्वारा 10 से 31 मार्च 2023 तक आयोजित खेलो इंडिया 10 का दम कार्यक्रम में कुल कितने खेलों का आयोजन किया गया? तो इसमें कुल 10 खेलों का आयोजन किया गया, ठीक। खेल मंत्रालय के द्वारा खेलो इंडिया 10 का दम कार्यक्रम शुरू किया गया, जिसमें कुल 10 खेलों को शामिल किया गया था। अगला प्रश्न कि हाल ही में किस देश ने महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए डेविएच मेडल शुरू करने की घोषणा की है? तो ये की है न्यूजीलैंड ने, ठीक है। न्यूजीलैंड ने महिला क्रिकेटरों को सम्मानित करने के लिए डेविएच मेडल देने की घोषणा शुरू की है, ठीक है। अगला प्रश्न कि हाल ही में पहला Shane Warne men's test player of the year पुरस्कार किसे क्रिकेट खिलाड़ी को प्रदान किया गया? ये दिया गया ऑस्ट्रेलिया के उस्मान ख्वाजा को, ठीक है। ऑस्ट्रेलिया के उस्मान ख्वाजा को Shane Warne men's test player of the year पुरस्कार दिया गया। अगला है कि हाल ही में केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा कहां पर पहली बार महिला मैराथन का आयोजन किया गया? तो पहली बार किया गया जम्मू में, ठीक है। केंद्रीय पर्यटन मंत्रालय द्वारा पहली बार जम्मू में महिला मैराथन का आयोजन किया गया। अगला प्रश्न है कि वह फुटबॉल खिलाड़ी जिसे वर्ष 2022 में फीफा बेस्ट फुटबॉलर का अवार्ड प्रदान किया गया, तो फीफा में लियोन मेसी अर्जेंटीना, ठीक है, लियोन मेसी जो कि अर्जेंटीना के हैं, इनको फीफा बेस्ट फुटबॉलर ऑफ का अवार्ड प्रदान किया गया। अगला प्रश्न है कि हाल ही में एशिया की सबसे लंबी cycle race Asian ultra cycling championship 2023 कहाँ आयोजित हुई? इसका आयोजन हुआ भारत में, ठीक। एशिया की सबसे लंबी cycle race Asian ultra cycling championship कहाँ हुई थी? भारत में। अगला प्रश्न है कि हाल ही में नाडा ने भारत की किस ट्रिपल जंपर को प्रतिबंधित अनाबोलिक स्टेरॉयड का उपयोग करने के कारण चार वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया है? तो ये ऐश्वर्या बाबू को, ठीक, ऐश्वर्या बाबू को ये ट्रिपल जंपर थी और इनको अनाबोलिक स्टेरॉयड लेने के लिए चार वर्ष का प्रतिबंध लगा दिया नाडा की तरफ से। अगला प्रश्न, हाल ही में एशियाई शतरंज महासंघ ने किस शतरंज खिलाड़ी को प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया? ये डी गुकेश, ठीक है, डी गुकेश को प्लेयर ऑफ द ईयर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। अगला प्रश्न है कि पूर्व महान क्रिकेटर जिनकी आदम कद कद प्रतिमा को वानखेड़े स्टेडियम में स्थापित करने का निर्णय लिया गया है, तो ये लिया गया सचिन तेंदुलकर का, ठीक है, सचिन तेंदुलकर की आदम कद की प्रतिमा वानखेड़े स्टेडियम में स्थापित की जाएगी, ठीक है। अगला प्रश्न है कि आयरलैंड के पूर्व हॉकी खिलाड़ी तथा कोच जिन्हें मार्च 2023 में भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कोच नियुक्त किया गया है, तो ये है क्रेग फुल्टन, ठीक, क्रेग फुल्टन ये आयरलैंड के पूर्व हॉकी खिलाड़ी थे, इनको भारतीय पुरुष हॉकी टीम का नया कोच बनाया गया है क्रेग फुल्टन को। अगला प्रश्न, मार्च 2023 में सेवलान इंडिया द्वारा किस पूर्व क्रिकेटर को दुनिया का पहला हैंड एम्बेसडर नियुक्त किया गया है? ये किया गया है सचिन तेंदुलकर को, ठीक। और वानखेड़े स्टेडियम में सचिन तेंदुलकर की आदमकद प्रतिमा लगाई जा रही है। अगला प्रश्न है कि लगातार दूसरी बार BBC Indian sport women of the year award 2022 किसने जीता है? तो दूसरी बार जीता है मीराबाई चानू, जो कि एक भारोत्तोलक है, ठीक है। इनको BBC India sport women's of the year award 2022 दिया गया लगातार दूसरी बार। अगला प्रश्न है कि वह भारतीय युवा बल्लेबाज जिसे वनडे और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन के लिए जनवरी महीने का ICC player of the month चुना गया है, जनवरी महीने का इनको शुभमन गिल को, ठीक है, शुभमन गिल को ICC player of the month चुना गया है जनवरी महीने का। अगला प्रश्न है कि इंटरनेशनल क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में शतक लगाने वाले, ठीक है, लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं, ये बने हैं रोहित शर्मा, ठीक है। इंटरनेशनल क्रिकेट के तीनों फॉर्मेट में शतक लगाने वाले पहले भारतीय कप्तान बने हैं रोहित शर्मा। अगला प्रश्न है कि राष्ट्रीय खनिज विकास निगम एनएमडीसी ने हाल ही में भारत की किस महिला मुक्केबाज को अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है? तो बनाया है निखत जरीन को, ठीक है, निखत जरीन को राष्ट्रीय खनिज विकास निगम एनएमडीसी ने अपना ब्रांड एम्बेसडर बनाया है। अगला प्रश्न है टी ट्वेंटी में उत्कृष्ट प्रदर्शन के लिए किस भारतीय बल्लेबाज को ICC men's T twenty cricketer of the year 2022 चुना गया है? ये चुना गया है सूर्य कुमार यादव को, ठीक है, सूर्य कुमार यादव को ICC men's T twenty cricketer of the year चुना गया, ठीक है, ICC men's T twenty cricketer of the year Surya Kumar Yadav को चुना गया है। अगला प्रश्न है, दक्षिण अफ्रीका में 10 से 26 फरवरी 2023 के बीच आयोजित आठवें आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप का विजेता टीम रही है, ये ऑस्ट्रेलिया रही है, ठीक है। दक्षिण अफ्रीका में जो 10 से 26 फरवरी 2023 के बीच आठवां आईसीसी महिला टी ट्वेंटी विश्व कप हुआ था, उसमें ऑस्ट्रेलिया विजेता रही थी। अगला प्रश्न कि हाल ही में भारत स्थित किस स्टेडियम को आधिकारिक तौर पर गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड्स द्वारा दुनिया के सबसे बड़े पूरी तरह बैठने योग्य हॉकी स्टेडियम के रूप में मान्यता दी गई है? तो ये बिरसा मुंडा स्टेडियम को मान्यता दी गई है। अगला प्रश्न है, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल 2024 का आयोजन, ठीक है, आयोजन किया जाएगा तो ये किया जाएगा उत्तराखंड में, ठीक, अड़तीसवें राष्ट्रीय खेल 2024 का आयोजन उत्तराखंड में किया जाएगा। अगला प्रश्न है कि ब्राजील के सर्वकालिक महान फुटबॉलर जिनका कोलन कैंसर से अब बयासी वर्ष की उम्र में उनतीस दिसंबर 2022 को निधन हो गया, तो इनका नाम है एडसन आरंतेस डो नेसिमेंटो उर्फ पेले, ठीक, इनको पेले नाम से जाना जाता था। इनको कोलन कैंसर हुआ था और बयासी वर्ष की उम्र में इनकी, इनका निधन हो गया, ये ब्राजील के थे, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत में पहली विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन 27 फरवरी से 5 मार्च 2023 तक कहाँ किया जाएगा? तो ये किया जाएगा गोवा में, ठीक है। गोवा में भारत की पहली विश्व टेबल टेनिस प्रतियोगिता का आयोजन 27 फरवरी से 5 मार्च 2023 के बीच में किया जाएगा गोवा में। तो इस प्रकार आज हम लोगों ने कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देखा। कल की वीडियो में कुछ और खेल से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को लेके आएंगे जो इसी प्रकार से रहेंगे। जल्दी से आपको प्रश्न मिलेगा, आप उसका उत्तर अपने दिमाग में सोचिएगा, तभी उसके तुरंत बाद हम उसका उत्तर दे देंगे। ये एक टेस्ट की तरह आप इसको लीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।